बुद्धिमान यग्यकर्ता जो ग्रह जिस रंग का हो उसे उसी रंग का वस्त्र और फूल समर्पित करें सुगंदित धूप दें पुना फल पुष्प आदी के साथ सूर्य को गुण और चावल से बने हुए अन्य खीर का चंद्रमा को घीव और दूद से बने हुए प्रदार्त का मंगल को गोजिया का गुद को खीर पश्टिक दूद में पके हुए साथी के चावल का ब्रहस्पत को दही भात का शुक्र को घी भात का शनेश्चर को खिचडी का राहु को अंज श्रिंगी नामक लता के फल के गुदा का पर केतु को विचित्र रंग वाले भात का नई व्यद्ध अरपण करके सभी प्रकार के भक्ष प्रदार्थों द्वारा पूजन करें वेदी के पू वस्त्रों से परिवेश्टित करके उसके निकट फल रख दें उसमें पंच रत्न डाल दें और उसे पंच भंग पीपल बरगद पाकड गूलर और आम के पल्लव से युक्त कर दें उस पर वरुण गंगा आदी नदियों सभी समुद्रों और सरोवरों का आबहन तथा स्थ कुंद और गौशाला की मिट्टी लाकर उसे सरवोशदी मिश्रित जल से अभी शिक्त कर यजमान के सनान के लिए वहां प्रस्तुत कर दें तथा यजमान के पाप को नश्ट करने वाले सभी समुंद्र नदी नद बादल और सरोवर यहां पधारे ऐसा कहकर इन देवताओं का आबान करें ततपश्चात घी जो चावल तिल आदी से हवन प्रारंब करें मदार पलाश खैर चिचड़ा पीपल गूलर शमी दूब और कुशिये क्रमश नवोग्रहों की समिधाएं हैं इनमें प्रतेक ग्रह के लिए मधू घी और दही अथवा पायस से युक्त एक सो आठ या ठाइस आउतियां प्रदान करनी चाहिए बुद्धिमान पुरुष को सदा सभी कर्मों में अंगूठे के सिरे से तरजनी के सिरे तक की माप वाली तथा बर रोह शाखा और पत्तों से रहित समिधाओं की कल्पना करनी चाहिए परमार्थ वेता यजमान सभी देव के लिए उसके मंत्र द्वारा हवन करना चाहिए ब्रामनों को इस मंत्र का उच्चारण कर सूर्य को आहुति देनी चाहिए इस मंत्र से चंद्रमा को आहुति दे मंगल के लिए इस मंत्र से आहुति दे बुद्ध के लिए और देव गुरु रहस्पति के लिए यह मंत्र मा आने गए हैं राहु के लिए यह मंत्र कहा गया है तथा के तु की शांती के लिए इस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए चरू आधी हवनिय प्रदार्थों में घी मिलाकर मंत्र उच्चारण कूर्वक हवन करना चाहिए तक पश्चात व्याहतियों का उच्चारण करके घी क की दस अहुतियां अगनी में डाले उन्हां स्रेष्ट ब्रह्मन उत्रा भिमुक अथ्वा पूर्वा भिमुक बैठ कर प्रतेक देवता के मंत्रुक चारण पूर्वक चरु आधी प्रदार्तों का हवन करें फिर इस मंत्र का उचारण कर रुद्र के लिए हवन और बली देनी चाहिए तत्पष्चात उमा के लिए इस मंत्र से स्वामी कार्थिकिय के लिए इस मंत्र से विष्णु के लिए इस मंत्र से ब्रह्मा के लिए इस मंत्र से और इंद्र के लिए इस मंत्र से आहुति डाले इस प्रकार यम के लिए इस मंत्र से हवन बतलाया गया है काल के लि के लिए इस मंत्र का पाट है विश्णु के लिए यह मंत्र कहा जाता है हवन समाप्त हो जाने पर चार ब्रहमन अभिशेक मंत्रों द्वारा उसी जल पूरण कलश से पूर्व अथवा उत्तर मुप करके बैठें हुए यह जमान का विशेक करें और ऐसा कहें ब्रह्मा विश् यह देवता आपका विशेक करें जगदिश्वर वसुदेव नंदन स्रीक्रिष्ण सामर्थ्य शाली संकर्ष्ण वल्राम प्रदुम्न और अनिरुद्ध यह सबी आपको विजय प्राप्त करें इंद्र अगनी ऐश्वर्य शाली यम वरुण पवन कुबेग गम्मा सहित श विशेश नाग और दिकपाल गण यह सबी आपकी रक्षा करें कीरती लक्ष्मी दृती मेदा पुष्टी श्रद्धा क्रिया मती बुद्धी लज्जा शांती पुष्टी कांती तथा तुष्टी यह सबी माताएं जो धर्म की पत्नियां हैं यह आकर आपको अभिशिक्त क करें सूर्य चंद्रमा मंगल बुद्ध ब्रहस्पति शुक्र शनिश्चर राहु और केतु यह सभी ग्रह प्रसंता पूर्वक आपको अभिशिक्त करें देवता दानव गंधर्व यक्ष राक्षत सर्प रिशी गउ देव माताएं देव पत्निया विरिक्ष नाग दैत्य अपसराओं के समू अस्त्रशष्ट्र सभी मृप गण वहन ओशद रत्न कला काश्ठ आदी काल के अभियव नदिया सागर परवत तीर्ति स्थान बादल तथा नद यह सभी संपूर्ण कामनाओं की सिद्धी के लिए आपको अभिशिक्त करें इस प्रकार स्रेष्ट ब्रह अमणों द्वारा सरवोशती एवं संपूरण सुगंदित प्रदार्तों से युक्त जल से सनान करा दिये जाने के पश्चात सापत्न के यजमान शुएत वस्त्र धारन करके शुएत चंदन का अनुलेप करें और विस्मय रहित होकर शांत चितवाले इरितिक जो का प्रतन् करें तथा सूर्य के लिए कपिला गव का चंद्रमा के लिए शंक का मंदल के लिए भारवहन करने में सामर्थ एबन उचे डीड वाले लाल रंग के बैल का बुद्ध के लिए सुवरण का ब्रहस्पति के लिए एक जोड़ा पीले वस्त्र का शुक्र के लिए शुएत करें के दान का विधान है यह जमान को यह सारी दक्षणाइं सुवरण के साथ अथवा सुवरण निर्मित मूर्ती के रूप में देनी चाहिए या जिस प्रकार गुरु पुरोहित प्रसन्न हो उनके आग्यानुसार सभी ब्रहमनों को सुवरण से अलंक्रित गउए अथव केवल सुवरण दान करना चाहिए पर सरवत्र मंत्रुप चारण पूरुवक ही इन सभी दक्षणाओं के देने का विधान है दान देते समय सभी देय वस्तुओं से प्रथक प्रथक प्रकार प्रातना करनी चाहिए कपिले तुम रोहनी रूप हो तीर्थे एवं देवता त तुम संपूरण देवों की पूजनिया हो अथा मुझे शांती प्रदान करो शंक तुम पुन्यों के भी पुन्य और मंगलों के भी मंगल हो भगवान विश्मूने तुमें अपने हाथ में धारण किया है इसलिए तुम मुझे शांती प्रदान करो जगत को आनन्दित करुआ वाले व्रिशव तुम विशिरूप हो और धर्म और अश्तमूर्थी शिवजी के वाहन हो अता तुम मुझे शांती प्रदान करो सुवरण तुम ब्रह्मा के आत्म स्वरूप अगनी के स्वरण में बीज और अनन्त पुन्य के प्रदाता हो अथा मुझे शांती प्रदान करो दो पीले वस्त्र अथात पितांबर भगवान स्री कृष्ण को परंप्रिय है इसलिए विश्णो उसको दान करने से आप मुझे शांती प्रदान करें अश्व तुम अश्व रूप से विश्णू हो अमरिस से उत्पन हुए हो तथा सूर्य एवं चंद्रमा के नित्य वाहन हो अथा मुझे शांती प्रदान करो प्रित्वी तुम समस्त धेनु स्वरूपा कृष्ण गोविंद नाम वाली और सदा संपूरण पापू को हरण करने वाली हो इसलिए मुझे शांती प्रदान करो लोह क्योंकि विश्व के सभी संपादित होने वाले लोह कर्म हल एवं अस्त्र आदी सारे कारे सदा तुम्हारे ही अधीन है इसलिए तुम मुझे शांती प्रदान करो छाग क्योंकि तुम संपूरण यग्यों के मुख्य अंग रूप से निरधारित हो और अगनी देव के निक्त्य वाहन हो इसलिए मुझे शांती प्रदान करो गव क्योंकि गवों के अंगों में चोदहों भुबन निवास करते हैं इसलिए तुम मेरे लिए इही लोग एवं परलोग में भी कल्यान प्रदान करो जिस प्रकार भगवान केश्यव तथा शिव की शैया कभी शुन्य नहीं रहती बलकि लक्ष्मी तथा पारवती से सदा शुशोवित रहती है वैसे ही मेरे द्वारा भी दान की गई शैया जन्म जन्म में सुख से संपन्य रहे जैसे सभी रत्नों में समस्त देवता निवास करते हैं वैसे ही रत्न दान करने से वे देवता मुझे शांती प्रदान करें सभी दान भूमी दान की सोलवी कला की भी समता नहीं कर सकते अथा भूमी दान करने से मुझे इस लोक में शांती प्राप्त हो इस प्रकार कृपणता छोड़कर बक्ति पूर्व ग्रत्न, सुवर्ण, वस्त्रसमू, दूप, पुष्पमाला और चंदन आदी से ग्रहों की पूजा करनी चाहिए। राजन अब आप बक्ति पूर्व ग्रहों के स्वरूपों को सुने। चित्र प्रतिमादी विधानों में सूर्यदेव की दो बुजाय निर्दिष्ट हैं। वे कमल के आसन पर विराजमान दहते हैं। उनके दोनों हातों में कमल शुषोवित रहते हैं। उनकी कांती कमल के भीतरी भाग कीसी है। और वे साथ गोडों तथा साथ रस्यों से जुते रत पर आरुन रहते हैं। चंद्रमा गौरवरण शुष्ट वस्त्र और शुष्वयुक्त हैं। तथा उनके आभूशन भी शुष्वरणक के हैं। धरणी मंदन मंगल की चार भुजाय हैं। वे अपने चारों हातों में खडग ढाल गदा तत्हावर मुद्रा धारन किये हैं। उनके शरीर की कांती करने के पुश्प सरीखी है। वे लालरंग की पुष्पमाला और वस्त्र धारन करते हैं। फिपीतदंसे अनुलिक्त हैं। वे दिव्य सोने के रत पर विराजमान हैं। देवताओं और नत्यो पीत और श्वेत वर्रण की होनी चाहिए उनके चार वुजाएं हैं जिन में वे दंडरुद्रक्ष की माला कमंडलू और वर्मुद्रा धारण की रहते हैं शनेश्चर की शरीर कांती इंद्र नील मनी की सी है वे गीद पर सवार होते हैं और हात में धनुषबान त्रिशूल और वर्मुद्रा धारण की रहते हैं राहु का मुख सिंग के समान भयंकर है, उनके हातों में तलवार, कवच, त्रिशूल और वर्मुद्रा शोभा पाती है, तथा वे नीले रंग के सिंगासन पर आसीन होते हैं, ध्यान प्रतिमा में ऐसे ही राहु प्रशश्त वाने गए हैं, के तू बहुतेरे हैं, उन सब की दो भुजाएं हैं, उनके शरीर आदी धुम्र वरन के हैं, उनके मुख विग्रित हैं, वे दोनों हातों में गदा एवं वर्मुद्रा धारन किये हैं, और नित्य गीद पर समासीन रहते हैं, इन सभी लोक हितकारी ग्रहों को किरीट से शुशोवित कर देना चाहिए तथा इन सब की उचाई अपने हाथ के प्रमान से एक सो आठ अंगुल साड़े चार हाथ की होनी चाहिए, हे पांडु नंदन, यह मैंने आपको नवग्रहों का स्वरूप बतलाया है, विद्वान पुरुष को चाहिए कि ऐसी प्रतिमा बना कर इनकी पूजा करें, जो मनुष्य उपर युक्त विदी से ग्रहों की पूजा करता है, वह इस लोक में सभी कामराओं को प्राप्त कर लेता है, तथा अंतमे स्वर्ग लोक में प्रतिष्टित होता है, यदि किसी निर्धन मनुष्य को कोई ग्रह नित्य पीड़ा पहुंचा रहा हो, तो उस बुद्धिमान क चाहिए कि उस ग्रह की अतना पूर्वक भलीवाती पूजा करके ततपश्चात शेश ग्रहों की भी अर्चना करें, क्योंकि ग्रह गव राजा और ब्रहमन ये विशेश रूप से पूजित होने पर रक्षा करते हैं, अन्य था अब हेलना किये जाने पर जला कर भस्म कर दे करते हैं, इसलिए वैभग की अविलाश रखने वाले मनिश्य को दक्षणा से रहित यग्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि भरपूर दक्षणा देने से यग्य का प्रधान देवता भी संतुष्ट हो जाता है, नवग्रहों के यग्य में यह दस हजार आहुतियों वाला हवन ही होता है, इस प्रकार विभा उस्सव यग्य देव प्रतिष्ठा आदी कर्मों में तथा चित की एवम आस्मिक विपत्यों में भी यह दस हजार आहुतियों वाला हवन ही बतलाया गया है, इसके बाद अब मैं एक लाक आहुतियों वाले यग्य की विधी बतला रहा हूं, किर्पा का रध्यान पूर्वक सुनिये, विद्वानों ने संपूरण कामनाओं की सिद्धी के लिए लक्ष होम का विधान किया है, क्योंकि यह पित्रों को परम्प्रिया और शाक्षात भोग एवं मोक्ष रूपी फल का प्रदाता है, बुद्धीमान यजमान को चाहिए की ग्रह बल और तारा बल को अपने अनुकूल पाकर ब्रामण द्वारा स्वस्ति वाचन कराएं, और अपने ग्रह के पूर्वोत्तर दिशा में अथ्वा शिव मंदिर की समी परवर्ती भूमी पर विधान पूर्वक एक मंदक का निर्मान कराएं, जो दस हात अथ्वा, हा देना चाहिए, तदनंतर मंदक के पूर्वोत्तर भाग में यथार्थ लक्षणों से युक्त एक सुन्दर कुंड तयार कराएं, परिमान से कम अथ्वा अधिक परिमान में बना हुआ कुंड अने को प्रकार का भै देने वाला हो जाता है, इसलिए शांती कुंड को परिमा अनुकूल ही बनाना चाहिए, ब्रह्मा ने लक्षमी होम को और लक्ष होम को आयुत होम से दस गुना अधिक फलदायक बतलाया है, इसलिए इसे प्रतन्य पूर्वक आहुतियों और दक्षणाओं द्वारा संपादित करना चाहिए, लक्ष होम में कुंड चार हाथ लंबा और दो हाथ चोड़ा होता है, उसके भी मुख्य स्थान पर यूनी बनी होती है और वह तीन मेकलाओं से युक्त होता है तथा देवताओं के स्थापना के लिए एक वेदी का भी विधान बतलाया है, जो तीन परीदियों से युक्त हो, इनमें पहली परीदी दो अंगुल उंची होनी चाहिए, विद्वानों ने इन सब की चोड़ाई दो अंगुल की बतलाई है, वेदी के उपर दस अंगुल उंची एक दिवाल बनाई जाए, उसी पर पहले की ही भाती, फूल और आक्षतों से देवताओं का आवहन किया जाए, राजेंद्र, अधी देवताओ एवं तत्य अधी देवताओं सहित सभी ग्रहों को सूर्य के सम्मू की स्थापित करना चाहिए, उत्रा भिमुक अत्वा पराग भिमुक नहीं, लक्षमी कामी मनुष्य को इस यग्य में सभी देवताओं के अतिरिक्त गरुन की भी पूजा करनी चाहिए, उस समय ऐसी प्र करने वाले हो, अता मुझे शांती प्रदान करो, तत्पश्चात पहले की तरह कलश की स्थापना करके हवन आरंब करें, एक लाक आहुतियों से हवन करने के पश्चात उन्हा समिधाओं की संख्या के बराबर और अधिक आहुतियां डाले, फिर अगनी के उपर घृत कुम् वसोरधारा की विधी यह है, बुजा बराबर लंबी गूलर की लकडी से जो खोकली ना हो तथा सीधी एवं गीली हो, इस्तुरुवा बनवाकर उसे दो खंबों पर रखकर उसके द्वारा अगनी के उपर समयक प्रकार से घी की धारा गिराएं, उस समय अगनी सुप्त, व और जेष्ट साम का गान करना चाहिए, तदुपरांत पूर्वत यजमान इसनान कर स्वस्ति वाचन कराएंत था, काम क्रोध रहित होकर शांत चित से पूर्वत रितिज्यों को प्रतक प्रतक दक्षुना प्रदान करें, नवक ग्रह जग जग के अयुत हों में चार वेद ब्रामणों को अथवा, शुरुती के जानकार एवं शांत स्वभाव वाले दो ही वितिज्यों को नुक्त करना चाहिए, विस्थार में नहीं फसना चाहिए, इसी प्रकार लक्ष होम में अपनी सामर्थ के अनुकूल मस्य रहित होकर दस हाठ अठवां चार वितिज्यों को नुक्त करना चाहिए, पांडव स्रेष्ट सम्मती शाली जमान को यता शक्ती भक्ष्य प्रदार्थ आभूशन वस्त्रो सहित सैया, स्वर्ण निर्मित कडे, कुंडल और अंगूटी आदी सभी वस्तुएं लक्ष होम में नवग्रा यज्य से दस गुनी अधिक देनी चा जो लोब अध्वा अग्यान से वरपूर दक्षणा नहीं देता उसका कुल नष्ट हो जाता है, सम्रिद्ध कामी मनुश्य को अपनी शक्ती के अनुसार अन्य का दान करना चाहिए, क्योंकि अन्य दान रहित किया हुआ यग्य दुरुभिक्ष रूप फल का दाता हो जाता है, अन्य हीन यज्य राष्ट को मंत्र हीन यज्य रितिज्यको और दखषणा रहित यग्य, यग्य करता को जलाकर नष्ट कर देता है, इस-प्रकार विदिहीर यज्य के समान अन्य कोई शत्रु नहीं हैं अल्प धनवाले मनुश्य को कभी लग्षुहूम नहीं करना चाह सुल्प संपति वाला मनुष्य केवल पुरोहित की अथवा दो या तीन ब्रहमणों की वक्ति के साथ विधिपूर्वक पूजा करें अथवा एक ही वेदग्य ब्रहमण की वक्ति के साथ दक्षडा आदी से प्रतन्य पूर्वक अर्चना करें बहुतों के चक्क्र में ना वाला मनुष्य सभी कामनाओं को प्राप्त कर लेता है वह 800 कल्पों तक शिव लोक में वसुगण आदित गण और मरुदगणों द्वारा पूजित होता है तता अनुत में मोक्ष को प्राप्त हो जाता है जो मनुष्य किसी विशेश कामना से इस लोक और लक्ष होम को विदी की पूर्वक संपन करता है उसे उस कामना की प्राप्ति तो हो ही चाती है साथ ही वह अभिनाशी पद को भी प्राप्त कर लेता है इसका अनुष्ठान करने से पुत्रार्थी को पुत्र की प्राप्ति होती है तथा धन आर्थी को धनलाब होता है भार्यार्थी सुंदर पत भष्ट हुआ राजा और लक्षमी का अभिछाशी लक्षमीप्राप्त करता है इस प्रकार मनुष्य जिस वस्तू की अभिशा करता है उसे वह प्रचूर मात्रमें प्राप्त हो जाती है जो निश्वकाम भ्हव से इसका करता है वह पर ब्रह्म को प्राप्त हो जाता है कोटी हों का विधान मगवान स्री क्रिश्ण कहते हैं महाराज प्राचीन काल में प्रतिष्ठान पैठड नामक नगर में सनवर्न नाम के एक महान भाग्यशाली राजा थे वे सबी शाष्त्रों में निपुण ब्रह्म तत्व के ग्याता पित्र भख्त तथा देव ब्रहमन के उपासक थे एक समय की बात है ब्रह्मा जी के पुत्र महायोगी सनक राजा वरण के पास आए उन्हें देखकर राजा बहुत प्रसंद हुए और उन्होंने मुनी को आसन देकर प्रणाम किया था अर्गपाध्य आदिस से उनका सतकार कर अपना राज्य और स्वयम को भी उनके लिए समर्पित किया मुनी ने भी राजा द्वारा किये अभिनंदन और अ अतिहास पुराण आदि की कथाएं उन्हें सुनाई राजा कथा सुनकर आत्म विभोर हो उठे इसी अवसर पर राजा सनवरण ने जगत के प्राणियों के हित की द्रिष्टी से सनक जी से प्राथन करते हुए कहा देवरिशे बुकंप उपल व्रिष्टी ग्रहय पातों की शांती के लिए कोई उपाय बतलाने की कृपा करें जिससे की धनधान्य की व्रधी आरोग्य सुख और स्वर्ग की प्राप्ति हो राजा सनवरण की प्राथन को सुनकर सनक जी ने कहा राजन सभी कार्यों की सित्य करने वाले शांती प्रद कोटी होम की विधी बत जाते हैं सभी उत्पात शांत हो जाते हैं साथ ही आरोग्य एवं सुक्की भी प्राप्ति होती है इसका विधान इस प्रकार है सबसे पहले शुद्ध मुर्थ देखकर देवाल्य नदी के टट पर वन में अथवा घर में कोटी होम करना चाहिए सर्व प्रथम वेद वेता ब् रतना करनी चाहिए विप्रिस्रेष्ण आप ही हम लोगों के मातापिता है आप ही हमारे आशर्य हैं और आप के अनुग्रे से हमारे सभी मनोरत परिप्लूरण हो जाए आपती से छुटकारा प्राप्त करने के लिए तथा सार्व कामिक शांती प्राप्त करने के लिए आप कोटी होम नामक उत्तम यग्य करा दें आचारे को भी श्वेत वस्त्र आदी से अलंकृत होकर विद्वान भ्रामणों के साथ पुन्या हवाचन करना चाहिए पूर्व और उत्तर की और ढाल युक्त समतल भूमी पर बने हुए मंडप को भ्रामण सुत्र द्वारा घेर दें मंडप का प्रमान इस प्रकार है एक सो हाथ विस्तार का मंडप उत्तम पचास हाथ का मध्यम तथा पच्चिस हाथ का मंडप नकृष्ट है किन्तु शक्ति और सामर्थ के अनुसार ही मंडप बना कर उसके वीच में आठ हाथ लंबा चौड़ा तीन मेखला से युक्त वारह अंगुल से विस्तार युक्त योनी सहित एक चौड़स कुंड बनाना चाहिए कुंड के पूर्व दिशा में चार हाथ लंबी चौड़ी वेदी बनाए जो एक हाथ उंची हो उसमें सभी देवताओं को स्थापित करें मंडप की भूमी को गोबर मिट्टी से अच्ची तर मंडप के उपर वितान और तोरण लगाने चाहिए और सब समग्री एकत्रित कर पुन्या हवाचन स्वस्ती वाचन जय शब्द पूर्वक शुद्ध दिन से पुरोहित को हवन प्रारंब करना चाहिए मंडप के पूर्व में भंमा मध्य में विश्णू पश्यम में रुद के दियों पर इस्थापना करें गंद अक्षत पुष्प धूप दीप नई व्यद्य आदि से व्यदिक और पौराणिक मंत्रों द्वारा सब का अलग अलग कूजन और प्रातना करें इसके पश्चार्थ वेद पाठी ब्रामनों सहित विधान पूर्वक कुंड का संसकार क उन्ड में अग्मी प्रज्वलित कर उस अग्नी का नाम दृतार्चिश रखें विध्याव्रिध वयोव्रिध ग्रहस्त जितेंद्रिय स्वर्ग कर्मनिष्ठ शुद्ध और ज्यान शक्ती संपन एक सो ब्रामनों को हवन के लिए निक्त करें अथवा जिस संख्या में उत् वाउं की पूजा करनी चाहिए दुआ युक्त अगनी में हवन करना व्यर्त होता है इसलिए प्रज्वलित अगनी में हवन करना चाहिए रिगवेदी ब्रामनों को पूर्वा भिमुक यजुरुवेदियों को उत्रा भिमुक सामवेदी को पश्यमा भिमुक और आदि में प्रणव लगाकर अंत में स्वहा शब्द का उचारण कर व्याहतियों से हवन करना चाहिए घी काला तिल तथा जव मिलाकर पलाश की सम्यदाओं से कोटी होम करना चाहिए एक हजार आहूती पूरण होने पर पूरण आहूती करने चाहिए उन्हां उसी फ्रिकार सभी ब्राह्मनों और यजमान को काम क्रोड आदी दोशों से दूर रहना चाहिए कोटी होम की विधी को सुनकर राजा सनवरण ने कहा कि महरिशे इस कोटी होम में बहुत अधिक समय लगेगा इतने दिन तक संयम से रहना बहुत ही कठिनकार है इसलिए कृपा कर आप कोटी होम की संचिप्त विधी बतलाने का कश्ट करें जिससे कम समय में यह निर्विध्न पूरण हो जाए राजा के इस प्रकार के वचन को सुनकर सनक मुनी ने कहा राजन कोटी होम चार प्रकार का होता है शत्मुख दश्मुख दूई मुख और एक मुख समय नुसार इन चारो को अथवा समय कम रहने पर प्रतेक कुंड पर दस दस ब्रह्मनों को हवन के लिए निउक्त करें एक कुंड में अगनी का संसकार कर उसी अगनी को अन्य कुंडों में भी प्रज्वलित करना चाहिए इस विधी द्वारा जो हवन किया जाता है उससे एक ही कोटी होम होता है जो शत मुक होम कहलाता है यदि समय का भावना हो तो दस बनाकर क्रतेक कुंड पर 20-20 ब्रह्मन के लिए निउक्त करने चाहिए यह दश मुक नामक कोटी होम है । यदि महिने में दो महिने या समय हो तो कुंड बनाकर प्रतेक कुंड पर पचास-पचास ब्रामणों को हवन के लिए अमंत्रित करना चाहिए यह दूइ मुक कोटी होम है अधिक से अधिक समय हो तो एक कुंड में अगनी स्थापन कर उत्तम कुलोगपनवेदवेता सदाचारी ब्रामणों से हवन कराना चाहिए इस हवन में ब्रामणों की संक्या का कोई नियम नहीं और समय की सीमा भी निश्चित नहीं है यह एक मुक कोटी होम स्वच्छा यग्य कहलाता है इस स्वच्छा यग्य में बहुत समय लगता है और बीच में अनेक प्रकार के विग्ण भी उत्पन्न हो जाते हैं धन और शरीर की स्थिरता का कुछ भी भरोसा नहीं है इसलिए संख्षेप से ही यग्य करना चाहिए यह संपन्न कर अच्छी प्रकार से महुस्व मनाना चाहिए सभी भ्रामणों को कटक, कुंडल, वस्त्र दक्षणा, एक सो गाएं, एक सो घोडे और सुवर्ण आदी प्रदान करने चाहिए तथा रोहित की पूजा करने चाहिए दीनों, अंधों तथा कृपणों आदी को भोजन देकर अंत में कलशों के जल से अवय भृत इसनान करें और भ्रामण ये जमान का विशेख करें इस विदी से जो राजा ये व्यक्ति कोटी होम करता है वह आरोग्य, पूत्र, राज्य, वृध्धी, अश्वर्य, दनधान्य, प्राप्त कर सभी प्रकार से संतुष्ट रहता है तथा उसको ग्रह पीड़ा भी नहीं भोगनी पड़ती राज्य में अनावरिष्टी उत्पात महामारी दुर्विक्ष आदी कभी नहीं होते सभी तरह के पाप और ग्रहों की पीड़ा को दूर करने वाला शांती दायक यह कोटी होम है इसको करने वाला व्यक्ति इंद्र लोग को प्राप्त कर लेता है महाशांती विधान मगवान स्री कृष्ण कहते हैं राजन अब मैं मगवान शंकर द्वारा कही गई महाशांती का विधान बतलाता हूं यह राजाओं के लिए कल्यान कारी है तथा भहन कर विध्यों को अधूर करने वाली है इस महाशान्ती को राजा के अभिशेक यात्रा तथा दूसुपन के समय दुर निमित में ग्रहों की प्रतिकूलता में बिजली और उलका के गृने पर जन्मनक्षत्र में केतू के उदय होने पर प्रिथवी कमपन और प्रसूती काल में मूल गंडांत में मितुन संतती के उत् प्रतिकाल में राजा के छत्रा थवा द्वज के अपने स्थान से पतन के समय काक उल्लूक और कभूतर के घर में प्रवेश करने पर क्रूर ग्रह के दृष्टी पढ़ने पर या जन्म के समय क्रूर ग्रहों के योग होने पर लगन कुंडली में 12 चतुर्थ और अश्टम स् पंगल के स्थित होने पर तथा युद के समय वस्त्र आयुद मणी केश गव अश्व के विनाश के समय रात्री में इंद्र धनुष दिखाई पढ़ने पर घर के तुला भंग के समय तथा सूर्य और चंद्र ग्रहन आदी के समय में यह महाशान्ती प्रशश्तमानी गई है इसके करने से सभी दुर्ण निर्मित शांत हो जाते हैं पांडवत उत्तम कुल में उत्पन तथा शील संपन वैदिक भ्रहमनों से इस महाशान्ती को कराना चाहिए विशेश रूप से अथरवेद यजुरवेद तथा रिगवेद के ग्याता पवित्र ग्यान संपन जब हो परायन और अनेक कृच्छादी व्रतों के द्वारा शुद्व्यक्ति इसमें प्रशस्त माने गए हैं प्रथम भगवान की अराधना करके क्रिया का आरंब करना चाहिए दस या बारह आत का एक सुंदर मंडप बनाकर उसके मध्य में चार हाथ की वेदी बनाएं और आगने दिशा में एक हात प्रमान वाला एक सुंदर कुंड बनाएं एवं वह कुंड तीन में खलाओं से युक्त तथा योनी से विभूशित होना चाहिए मंडप को चंदन माला तूरण आदी से अलंकृत कर गोबर से लीपना चाहिए मंडप में वेदी के उपर आगने आदी कु लोगों शर्वोशदी पंच रत्न रोचना चंदन सप्त मृति का धान्य तथा कुन्य तीर्थ के जल नारी केल आदी से भली भाती स्थापित करना चाहिए ब्रह्म कूर्च विधान से पंच गव्य का निर्मान करें इसके अनंतर वैदिक मंत्रों से कलशू को अभिमंत्रि इसके बाद स्वस्ति वाचन करना चाहिए अनंतर अगनी कार संपन्य करें इस मंत्र के द्वारा खुंड में अगनी स्थापित करें इस मंत्र से ब्रह्मासन को स्थापित करें अगनी पूजन के अनंतर आज्य गृत का संसकार करें अनंतर विधी पूर्वक यज्य द्रव् इस्थापित करना चाहिए इसके बाद पुरु सुक्त का पाठ करते हुए चरू का निर्मान करें उसके सिद्ध होने के बाद पृत्वी पर इस्थापित करें इसके पश्चात शमी की अठारा कथा पलाश की साथ समिधाओं को अगनी प्रज्वलित करने के लिए कुंड में डाले आधार और आज्यभाग संग्यक हवन करने के बाद जातवेद से भंमा इस विच्छा के द्वाराघी की साथ अहुतिया प्रदान करें उन्हां जातवेद से पुनी हिम्मा इस मंत्र से इस्थाली पाक द्रप्य का हवन करें तदनंतर इस सुक्त से चार बार हवन करें इसके बाद इस मंत्र से स्वह शब्द का प्रियोग कर साथ अहुतियां दें तदनंतर इस मंत्र से साथ बार अहुतियां प्रदान करें फिर नक्षत्रों के लिए बीस अहुतियां दें अनंतर इसके द्वारा हवन करने के बाद सुष्ट कृत हवन करें तदनंतर गृत सहि तिल से ग्रह होम करें इसके बाद प्राइश्चित निमित तक हवन करके होम कर्म को समाप्त करें तदनंतर स्रेष्ट दुजी अजमान के दुर्निमित की शांती के लिए पांच कलशों के जल से मंत्रों के द्वारा यथा कर्म अविशेक करें इस मंत्र से प्रथम कलश के जल से द्वारा दुर्तिया कलश के जल से इस मंत्र से तृतिया कलश के जल से इस मंत्र से चतुर्त कलश के जल से तथा इस मंत्र से पंचम कलश के जल से अविशेक करें इसके बाद इस मंत्र से दिशाओं को वली नई वैद प्रदान करें यजमान के सनान करने के समय ब्रामन गण शान्ती का पाठ करें, चारो और शान्ती जल से जल की धारा गिराएं, अंत में पुन्या हवाचन पूर्वक शान्ती कर्म को संपन करें, ब्रामनों को यथा शक्ती भूमी, सुवर्ण, वस्त्र सैया, आसन एवं दक्षना दें, दीन, अनाथ, विशिष्ट, शोत्रियों को भी भोजन आदी प्रदान करना चाहिए, ऐसा करने से आयू की व्रदी और शत्रू पर तक्षन विजय प्राप्त होती है, तैसा कुत्र लाव होता है, जैसे शश्त्रों का प्रेहार कबस से हट जाता है, वैसे ही देवी, विग्ण भी इस शांती कर्म से दूर हो जाते हैं, अहिंसक, इंद्र सैयमी, धर्म से धन अर्जित करने वाला दया और दक्षिन से युक्त, व्यक्ति के लिए सभी ग्रह अनुपूल हो जाते हैं, विनायक शांती, महराज युदिष्टिन ने कहा देवेश, अब आप विनायक शांती की विधी मुझे बताईए, जिसके करने से सभी मानव समस्त आपक्तियों से मुक्त हो जाते हैं, भगवान स्रीकृष्ण बोले राजिंद्र, विनायक के प्रियस रेष्ट कांती का और शांती का मैं वर्नन करता हूँ, इसके आचरण से सभी अरिष्ट नष्ट हो जाते हैं, यह विनायक शांती संपूरण विगनों को दूर करने के लिए की जाती है, स्वप्न में जल में अब गाहन करना मुंडित सिरों तथा गेरुआ वस्त्र को देखना, मस्तक रहित शव बिना किजी कारण के ही दुखी होना, कार्य में आसफल हो जाना इत्यादी विनायक द्व पारा ग्रहित हो जाने पर राज पुत्र राज को प्राप्त नहीं कर सकता, कुमारी पती नहीं प्राप्त कर सकती, गरवनी पुत्र को और शोत्रिय आचार्यत्व को प्राप्त नहीं कर पाता, विद्धार्ती पढ़ नहीं पाता, व्यपारी व्यपार में लाव नहीं पात और क्रिशिक क्रिशीकार में सफल नहीं होता इसलिए इन विग्णों को दूर करने के लिए पुन्य दिन में स्वप्नकारे करना चाहिए पीले सरसूं की खली घ्रत और सुगंधित कुम कुम का उप्टन लगा कर इसनान कर पवित्र हो जाए ब्रामणों द्वारा स्वस्ति वाचन कराएं विदी पूर्वक कलश स्थापन करें और ब्रामण अभी मंत्रित जल के द्वारा यद्मान का अभिशेक करें और इस प्रका कहें मैं तुम्हें अभिशिक्त कर रहा हूं पाव मानीर चाउं की अधिताश्त्री देवता तुम्हें पवित्र करें महराज वरुण भगवान सूर्य ब्रहस्पति इंद्र वायू तथा सप्त रिशिगण अपना अपना तेज तुम्हें आधान करें तुम्हारे केशों सिम प्रदान कर वनायक की मातां विका की पूया करें और यह प्राथना करें मात आप मुझे रूप यश ऐश्वर्य पुत्र तथाधन करें और मेरी समस्त कामनाओं को कूरण करें अनंतर सफेद वस्त्र सफेद माला और शवएट चंडण धारण कर भ्रामन को भोजन कराएं और गुरु को दोवस्त्र प्रदान करें इस प्रकार ग्रहों की और विनायट की विधी पूर्वक पूजा करने से संपूरण कर्मों के फल की प्राप्ति होती है और लक्षमी की भी प्राप्ति होती है भगवान सूर्य कार्थिक्या एवं महागणपती की पूजा करके मनुष्य सभी सिध् प्रचन विधी रोगा वली चक्र भगवान स्री कृष्ण कहते हैं राजन एक बार कौशिक मुनी अगनिहोत्र करने के बाद सुक पूर्वक बैटे हुए थे उसी समय महरिशी गर्ग ने उन्से पूछा ब्रह्मन बंदी ग्रह में निरुद्ध हो अथ्वा विशम परिस्थि इसे आप मुझे बतलाएं कौशिक मुनी बोले गर्वाधान के समय जन्म नक्षत्र में मृत्यू संबंदी ज्यान होने पर जिसको रोग व्यादी उत्पन हो जाती है उसे कश्ट तो होता ही है उसकी मृत्यू भी संभब है यदि प्रितिका नक्षत्र में कोई व्यादी हो में रोग उक्पन हो तो वह व्यादी प्राण व्योगनी होती है उनर्वसु और पुण्य नक्षत्र में सात रात आश लेशा में नौ रात मघा में बीस दिन पूर्वा फागुनी में दो मास उत्रा फागुनी में तीन पक्ष 45 दिन हस्त में स्वफलपालिक पीड़ा चित जेश्ठा में आदैमास और मून में मृत्यू हो जाती है पूर्वाक्षाड में 15 उत्राख जने में 20 श्रावण में 2 मास धनिष्ठा में आधा मास शत्भीशा में 10 दिन पूर्वा भादर पदमें 9 दिन उत्रा भाद क्षत्राग भाद। उक्पन होने पर मनुष्य के प्राण तक भी चले जाते हैं इसमें संदे नहीं इसकी विशेष जानकारी के लिए जोतिशियों से भी परामर्ष करना चाहिए रोग के प्रारंबिक नक्षत्र का ज्यान हो जाने पर उस नक्षत्र के अधी देविता के निमित निर्दिष्ट द्रव्यों द्वारा हवन करने से रोग व्याधी की शान्ती हो जाती है व्याधी नक्षत्र के किस चरण में उप्पन हुई है इसका ठीक पता लगा कर आपक्ति जनक स्थितियों में व्याधी से मुक्ति के लिए उस नक्षत्र के स्वामी के मंत्रों से अभिष्ट समिधा द्वारा हवन कराना चाहिए अश्वनी नक्षत्र में ख्षीरी दूद वाले वट पीपल खरीनी आदी व्रक्षों की समिधा से अश्वनी कुमारों के मंत्रों से हवन करना चाहिए बरणी में इस मंत्र से घी मधू और तिल से हवन करना चाहिए इसी प्रकार कृतिका में भी अगनिक के मंत्रों से हवन करना चाहिए रोणी में प्रजापती के मंत्र से म्रगशिरा में घी से उनर वसू में दिती देवी के लिए दूद और घी मिश्रित आहूती प्रदान करनी चाहिए उन्य में ब्रहस्पती के मंत्रों से घी और दूद द्वारा आशलेशा के देवत अथा बढ़के दूद और घी से मिश्रित आहूती देनी चाहिए इसी प्रकार स्वाती मूल आदी सभी नक्षत्रों में घी मिश्रित आहूती देनी चाहिए मुने ब्रह्मा जी ने यह बतलाया है कि विदी पूर्वक गायत्री मंत्र द्वारा भी प्राय एक सहस्त्र घृत की आहूती देने पर सम्पूर्ण ज्वरों एवं व्याधियों का संध उपशमन हो सकता है क्योंकि गायत्री का आर्थ ही है कि गान हवन पूजन द्वारा त्राण करने वाली अपराध शत शमन वृत महरिशी वसिष्ट जी ने राजा इच्वाकू से कहा राजन अब आपको एक वृत बतला रहा हूं जिससे महाफल की प्राप्ती होती है और सैकड़ो दोश पापो का शमन हो जाता है राजा इच्वाकू ने पूछा भ्रह्मन मुख्य रूप से सो अपराध या दोश पाप कौन कौन है और वहेवरत कौन सा है जिसके अनुष्ठान मात्र से उनकी शांती हो जाती है इस वृत म किस देवता की पूजा होती है और किस समय यह व्रत किया जाता है आप बतलाने की किरपा करें महरिशी वसिष्ट बोले महाभाव अपराध शत्षमन व्रत को सुनो जिसका अनुष्ठान करने मात्र से मनिश्य को सभी प्रकार की कामनाएं और मुप्तियां प्राप्त हो जात आते हैं राजन अब आप इन अपराधों के नाम और लक्षणों को सुने अनाश्रमित्व चारों आश्रमों में बाहर रहकर स्वचंद नास्तिक वृति अपनाना अगनी कृता अगनी होत्रहवन आधी सभी कारियों का प्रीतियाग व्रतहीनता कोई भी सक्त्य ब्रह्मचर और एकादशी आधी ब्रतों का पालन ना करना अधात्रित्व कभी कभी कुछ भी अन्य धन या अशिरवाद आधी ना देना अशोच मृद्यता लोब शमाश्मिंता जन पीडा परपंच में पढणना अमंगल ब्रतभंग नास्तिकता वेदनिंदा कठोडता असत्यता हिंस चोरी इंद्रिय परायना मन को वश में ना रखना क्रोध इंद्रिय दुएश दंब शक्ता धूरता कुटुम भाशना प्रमाद इस्त्री पुत्र माता आधी का पालन ना करना अपुज्य की पूजा करना श्राद का त्याग जपना करना बली वैश्वदेवत था पंच नित्य कर्मों का परित्याग अगनी का भुजाना जितुकाल के बिना ही इस्त्री संपर्क पूर्व आधी में इस्त्री सहवास चुगली दूसरे की इस्त्री के साथ गमन वैश्य गामिता अपात्र को दान देना अल्पदान अंतिय संग माता पिता की सेवा ना करना सबसे जगड़ा करना पुर्वाण और स्मृतियों का नादर करना अभक्षय भक्षण स्वामी द्रोह बिना विचारे कारी करना कृशी कार्य करना भार्या संग्राय मन पर विजय ना प्राप्त करना विद्या की विश्मर्ती शाष्त्र का त्याग करना रिन लेकर वापिस ना कर कर्म करना सधा कामनाओं का दास होना भार्य पुत्र एबं कन्या आदि का विक्रे करना पशु मैंथुन इंधुनार्थ व्रिख्षि काटना बिलों में पानी आदि दालना तड़ाग этिके जल को दूशित करना विद्य का विक्रे स्वर्ती का परितियाग याचना कुमित्रता इस्त्री वद गउ वद मित्र वद ब्रून हत्या परोहित्य दूसरे का अन्य और शुद्र के अन्य को ग्रहन करना शुद्र का अगनी कार्य संपन्य करना विदी विहीन कर्म का निश्पादन कुपुत्रता विद्वान होने पर याचना करना वाचालता परती ग्रहे लेना श्रोत संसकार हींडता आत्र व्यक्ति का दुख दूर करना ब्रमहत्या, सुरापान, स्वरण चोरी, गुरुपतनी गमन तथा पात्कियों के साथ संबंद स्थापित करना ये अपराद है अन्य तत्व वेताओं ने भी विविद प्रकार के अपरादों को कहा है अनध वगवान सक्तियश की पूजा करने से तक्षन सभी प्रकार के अप पूजन करने से भगवान स्वयम उसके वश्में हो जाते हैं हे जगतपती भगवान विश्णू लक्ष्मी के साथ सत्य रूपी द्धवज के उपर इस्थित रहते हैं इनके पूर्व में बामदेव दक्षण में नर्सिंग भगवान पशीम में भगवान कपिल उत्तर में बरह भगवान तथा उर्द्म में अक्चुत रिस्थित रहते हैं इन्हें ही ब्रह्म पंचक जानना चाहिए यही सत्येश हैं इन्हीं की सदैव पूजा करनी चाहिए यह सत्येश भगवान पद्म कोमोद की गदा पांच जन्य शंक तथा सुदर्शन चक्रधारन किये रहते ह इनके चरण कमल के अर्गभाग से पवित्र गंगा का प्रादुर्भाव हुआ है इनकी आठ शक्तियां हैं जिनके नाम इस्तकार हैं जया विजिया जयन्ती पापनाशनी उन्मीलनी वंजुली त्रीश प्रशा और विवर्धना वे भगवान हरी शुक्लाम बर्धारी सौम में प्रसंद मुक सभी आभरणों से युक्त शोभा यमान और भुक्ती मुक्ती प्रदाता है राजन उनकी जिस विदी से प्रतन्य पूर्वक पूजा करनी चाहिए उसे आप सुने मार्गशीश आदी बारह मासों में द्वादशी अमावस्या अत्वाश्टमी के दिन होकर उपवास पूर्वक ब्रत करना चाहिए शुक्ल और कृष्ण दोनों पक्षों में जनार्दन की पूजा करने का संकल्प लेना चाहिए इस प्रकार नियम रहन करके दंत धावन पूर्वक तड़ाग उश्कर अत्वा घर पर ही सनान कर नित्यनायमित्यक कर्म करने चाह भगवान से लक्षमी साहित्य सत्येश की प्रतिमा बनवाएं जो अश्त शक्तियों से समन्वित पदमासन परिस्थित हों दूद से पूरित कुम्ब परिस्थित सुवरण पदम के ऊपर उस प्रतिमा को स्थापित करें उस पदम की करणिकाओं पर देवादी देव की आठ शक्तियों की पूजा करें अनंतर भगवान सत्येश विष्णु और सत्या लक्षमी की विदीवत विविद पाद्याधी उप्चारों से पूजा करें अनंतर इस प्रकार प्राथना करें अनंतर अपनी शक्ति के अनुसार ब्रहमन को दान देकर वृत का समापन करना ब्रामन कहें आपके सभी पाप एवं दुख दूर हो जाएं तदनंतर ब्रामन को वह मूर्ति समर्पित कर समापन करना चाहिए राजन ब्रह्मा जी ने कहा है कि इस व्रत को करने से अनंत फल की प्राप्ति होती है जो फल सभी वेदों के अध्यन से और सभी तीर्थों में ब्रह्मन करने से प्राप्त होता है उससे पूटी गुना फल इस व्रत के आचरण से होता है और व्रति को इस लोक में धन धान्य प सुत्र पौत्र मित्र तथा सुप की प्राप्ति होती है व्रत को करने वाले व्यक्ति को विध्या और आरोग्य की भी प्राप्ति होती है तथा धर्म अर्थ काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है इसमें कोई संदे नहीं है जो इसको पढ़ता अत्वा सुनता है उसके भी सभी पाप दूर हो जाते हैं कांचन पूरी व्रत कथा भगवान स्रीक्रिष्ण कहते हैं महराज एक बार विश्व के उत्पती पालन और संघार कारक अक्षर पुरुशोत्तम भगवान विश्णु श्वेत दूइप में सुक पूर्वक बैटे हुए थे उसी समय जगन माता चांग प्रणाम कर उनसे पूछा भगवन आप भक्तों पर अनुकंपा करने वाले हैं महाभाग मुझ पर भी दया करके आप कोई ऐसा रूप सोभग्य दायक सरवत्तम व्रत बतलाएं जिसके आचरन से समस्त तीर्थ आदिकुन्य कर्मों का फल प्राप्त हो जाएं